Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे ह्यूमन इवोल्यूशन के बारे में। सबसे पहले देखिए कि ह्यूमन इवोल्यूशन कब स्टार्ट हुआ था। पैलियोसिन इपोक के अंदर स्टार्ट हुआ था। जैसे मैंने आपको जियोलॉजिकल टाइम स्केल में बताए थे कि दो ईयन होता है, Precambrian and Phanerozoic. Precambrian में आपको तीन एरा देखने को मिलेगा, पैलियोजोइक, मेजोजोइक एंड सिनोजोइक। फिर अपने इस सिनोजोइक को देखिए, सिनोजोइक की आप यदि बात करेंगे टर्शियरी एंड क्वाटरनरी दो होता है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पीपल ऑफ एमपी हमने बात करे थे, पैलियोसिन, इओसिन, मायोसिन ऐसे करके। यहाँ पे आपको ह्यूमन इवोल्यूशन स्टार्ट होते हुए नजर आएगा, ठीक है। तो about 15 million years ago primates called Dryopithecus was present. मतलब कि आज से 15 मिलियन ईयर एगो से एक आ, मतलब कि ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट थे जिसका नाम था ड्रायोपिथेकस। आपने कहीं पे सुने होंगे कि जो हम लोग बोलते हैं कि बंदर जो होते हैं हमारे एंसेस्टर होते हैं, एक्चुअली ऐसा नहीं है। मंकी जो होता है एक कॉमन एंसेस्टर से एक दिशा में बंदर की डेवलपमेंट गया और एक दिशा में मतलब कि ह्यूमन की डेवलपमेंट हुआ। समझ में आए ना बातें कि यानी कि ये एक, एक ही एंसेस्टर से वो लोग भी बने हैं, एक ही एंसेस्टर से हम लोग भी बने हैं। कैसे हम बात करेंगे, क्योंकि हमारे पास कुछ एविडेंसेस है जिसकी वजह से हम ऐसे बोल रहे हैं, ठीक है। Human is a member of order primate and class Mammalia. Human की बात करेंगे यदि एनिमल किंगडम में, किंगडम तो ये क्या रहेगा, किंगडम एनिमलिया रहेगा। एंड फाइलम की बात करेंगे तो ये हमारे वर्टिब्रेट्स आ जाते हैं, यानी कि है ना, कोडेट की फाइलम कोडाटा के अंदर, वर्टिब्रेटा के अंदर आ जाएगा ये। सो बेसिकली बात करेंगे there is a common evolutionary evidences जो कि बोथ एप्स एंड हमारे की होता है, ठीक है। कैसे हमको पता लगता है कि जो यदि अपने क्रोमोसोमल बैंडिंग पैटर्न करोगे, क्रोमोसोमल बैंडिंग पैटर्न का मतलब होता है कि क्रोमोसोम की कौन सी हिस्सा ट्रू क्रोमेटिन है, कौन सी हिस्सा हेटेरोक्रोमेटिन है, उसके बैंडिंग पैटर्न की यदि बात करेंगे, chromosome number 3 and 6 monkey and human की बराबर रहता है, ठीक है। तो इसलिए हमको लगता है कि वही तो एंसेस्टर रहेगा ना, मिलता जुलता रहता है। हमारे 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम है, उन लोगों का 48 नंबर ऑफ क्रोमोसोम होता है। हीमोग्लोबिन कंपोजिशन एकदम बराबर होता है, ठीक है ना। अच्छा, यदि हम ह्यूमन की जो आज आपने ये मॉडर्न ह्यूमन देख रहे हो, यहाँ उसको देख रहे हो, ये उनकी नतीजा है। यहाँ से इवोल्यूशन स्टार्ट होते हुए होते हुए हम यहाँ पे है, ठीक है। ये आपकी मॉडर्न ह्यूमन है। तो सबसे पहले कौन आया था, उसके बाद कौन आया था, उनकी सीक्वेंसेस एक बार आप देख लीजिए। सबसे पहले जो था ड्रायोपिथेकस था। ड्रायोपिथेकस से एक दिशा में मंकी के लिए आपकी इवोल्यूशन चला गया और एक दिशा में ह्यूमन के लिए आ गया, ठीक है। तो ह्यूमन के लिए जो आ रहा है उसको हम स्टडी करेंगे। ड्रायोपिथेकस के बाद आया रामापिथेकस, फिर Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus, Neanderthal, Homo sapiens fossilis and Homo sapiens sapiens. ये आपकी मॉडर्न मैन होता है, ठीक है।
उसको इस सीक्वेंसेस को कैसे याद रखिए, एक निमोनिक्स बताती हूँ, उसके बाद हम चलेंगे, नहीं तो आपको मतलब कि अजीब सा लगेगा। देखिए याद रखिए, डू रिमेंबर, मतलब कि ये बात जरूर याद रखिए, apple has essential nutrient for human. आपने शायद सुने होंगे an apple keep away from doctor, हम ऐसे बोलते हैं, तो ऐसे याद रखिए, do remember apple has essential nutrient for human. Do से याद रखिए ड्रायोपिथेकस, आर से रिमेंबर से रामापिथेकस, एप्पल से ऑस्ट्रेलोपिथेकस, हाज होमो हैबिलिस एसेंशियल, मतलब कि होमो ई, ई से देखिए हाज से आपका यहाँ से होमो स्टार्ट हो गया, उसके बाद जो आएगा आप, आप ऑटोमेटिकली होमो लगाओगे, ठीक है। सो एसेंशियल मतलब कि इरेक्टस आ गया, नियंडरथल से होमो नियंडरथल याद रखिए, फॉर से फॉसिल याद रखिए, ह्यूमन, ह्यूमन तो आ गया तो होमोसापियंस सापियंस अभी की बात हो रहा है, ठीक है। सो आइए शुरू करेंगे हम ड्रायोपिथेकस से। ड्रायोपिथेकस जैसे पिक्चर में देख रहे हो, मतलब ये एकदम बंदर जैसे होता है, एप लाइक। यदि पूछा जाता है कभी-कभी एप, एप लाइक यानी कि बंदर जैसे कपी मानव हम किसको कहते हैं, एप मैन आपकी ड्रायोपिथेकस होता है, ठीक है। सो उसको हम कंसिडर, अ, एंसेस्टर मानते हैं ह्यूमन के लिए एंड एप के लिए। तो उनके जो जॉ होता है वो यू शेप जैसे रहता है, इस तरीके के देखोगे यू शेप होता है। वो वेजिटेरियन था, यानी कि सिर्फ और सिर्फ, अ, प्लांट प्रोडक्ट को कंज्यूम कर रहा था, ठीक है। They walk with the four leg, मतलब कि जैसे बंदर, अ, जैसे है ना, तो ये चार हाथ पैर को यूज़ कर रहा था। और ऑब्वियसली यदि हाथ पैर को यूज़ करेगा, उनके जो फोर लिम्ब होता है वो थोड़ा लेंथ में ज़्यादा रहेगा, आप मतलब कि थोड़ा मंकी को फोकस कीजिए, उसके जैसे ही होता है। और ये ट्री में रहता, तो ट्री में जो रहते हैं हम उसको arboreal mode of life show करते हैं, तो ये ज़्यादा ही मंकी जैसे होता है। वहाँ से ड्रायोपिथेकस से आपकी बन गई रामापिथेकस। रामापिथेकस आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। रामापिथेकस इसलिए रामा है, हाँ, यदि आ, मतलब कि इंडियन कल्चर के अंदर आपने रामा शिव गॉड रामा के नाम सुने, राम के नाम सुने होंगे, तो फॉसिल इस शिवालिक हिल्स ऑफ इंडिया से उनकी फॉसिल मिला था, तो इसलिए उनका नाम रामापिथेकस है, वो तो इंडियन नाम है, ठीक है। तो this is more man like है ना, ये ह्यूमन लाइक ज़्यादा होता है, ड्रायोपिथेकस जितने ज़्यादा एप लाइक था, ये ज़्यादा ह्यूमन लाइक है। तो ये क्या किया, ये लैंड पे आके ज़्यादा टाइम, अ, स्पेंड करने की कोशिश किया, समझ रहे हो ना। अच्छा, it spend more time on the land. तो एक ट्रांजिशनल फॉर्म आप मान सकते हो कि ट्री से लैंड को आने की। उसके बाद आएँगे ऑस्ट्रेलोपिथेकस, जैसे यहाँ पे आप फोटो पे देख सकते हो ऑस्ट्रेलोपिथेकस। एक्चुअली आप बोलो कि यहाँ पे कुछ पीछे साइड्स में ऐसे बैकग्राउंड है, क्या होता है ना, हमको एक्चुअली मिलता है उनकी फॉसिल्स, है ना, बोन वगैरह मिलता है, हम उसको कंप्यूटर डाटा के अंदर फिट करते हैं तो, तो अब हमको एक थ्री डी इमेज वो बना के दे देते हैं। आपने शायद, अ, ए आई के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में सुने होंगे, चैट जी टी पी के बारे में, वहीं पे वो बना देता है, ठीक है ना।
ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो होता है वो comes three to four million years ago. ये कब आया है? तीन से चार मिलियन, पंद्रह मिलियन ईयर्स एगो से स्टार्ट हुआ था। समझ लो कितने टाइम लग रहा है, सिर्फ three to four million year ago से वो आया है। It found in East Africa, Ethiopia and Tanzania. जब भी आपको कभी भी क्वेश्चन आएगा कि ह्यूमन इवोल्यूशन कहाँ स्टार्ट हुआ था, आंसर होगा आपकी अफ्रीका। ठीक है, अफ्रीका के स्टार्ट होने के बाद कुछ चीज़ें हम देखेंगे, वो कैसे माइग्रेट किए, माइग्रेट करने के बाद फिर कैसे एवोल्यूशन हुआ, फिर कैसे पूरा का पूरा वर्ल्ड में वो बिछ गई है ना। अच्छा, तो अब देखेंगे it found in East Africa, Ethiopia and East Africa का इथोपिया एंड तांजानिया में वो आपको देखने को मिलेगा। यदि आपने थोड़ा, अ, मैप को फोकस करोगे तो ठीक है, तो आपको पता लग जाएगा इथोपिया एंड तांजानिया, अ, कहाँ होता है। सो ये बाइपेडल लोकोमोशन शो किया है। यहाँ तक आपको बाइपेडल लोकोमोशन देखने को नहीं मिला था, ना तो ऑस्ट्रेलोपिथेकस में ना तो रामापिथेकस में। बाइपेडल का मतलब कि दो पैर के उन्होंने इस्तेमाल किए हैं। उनकी जो हाइट था फोर फीट आसपास था, तो फोर लिम्ब शटर हो जाएगा ऑब्वियसली, वो पैर को तो इस्तेमाल कर रहे हैं, हैंड को तो इस्तेमाल नहीं कर रहे, तो ऑब्वियसली कंपैरेटिवली शटर होगा। और ऑस्ट्रेलोपिथेसियंस एक्चुअली क्या होता है ना, ऑस्ट्रेलोपिथेकस एक जीनस है। ऑस्ट्रेलोपिथेकस ये जीनस हो गया, उसके अंदर बहुत सारे फॉसिल्स आएंगे, ऑस्ट्रेलोपिथेकस अफ्रीकियंस, ऑस्ट्रेलोपिथेकस ललियस, तो इस तरीके से बहुत सारे स्पेसीज आएंगे। तो वही स्पेसीज को कुल मिला के सारे स्पेसीज को हम बोलते हैं ऑस्ट्रेलोपिथेसियंस, ठीक है ना। Members of Australopithecus live in East African grassland about two million years ago. आप बोल रहे हो, देखिए यहाँ पर three point three to four million ago वो आए थे, दो मिलियन एगो उनकी और ज़्यादा मेंबर क्यों मिल रहे हैं, क्योंकि उनके कई सारे, अ, स्पेसीज थे, ठीक है ना, एक तरीके के स्पेसीज नहीं थे, बहुत सारे तरीके के स्पेसीज थे। तो एक स्पेसीज उनका दो मिलियन ईयर्स एगो बन गया। उनकी जो क्रानियल कैपेसिटी था तो फिफ्टीन हंड्रेड सीसी था, ठीक है ना। क्रानियल कैपेसिटी का मतलब है कि ब्रेन को, जो ब्रेन बॉक्स हमारा होता है, ब्रेन, अ, वो बॉक्स की कैपेसिटी कितना है, मतलब कितना बड़ा साइज के ब्रेन को वो, अ, मतलब कि उसके अंदर रह सकता है। तो ऑब्वियसली क्रैनियल कैपेसिटी से बढ़ेगा, जो, अ, हमारा जो न्यूरल, अ, ब्रेन की कैपेसिटी जो होती है ना वो भी इंक्रीज होगा उसके अकॉर्डिंग। तो ब्रेन क्रैनियल कैपेसिटी फिफ्टीन सीसी था। This are the fast organisms. वहाँ पे क्या होता है, ज़्यादा आपको ह्यूमन लाइक, मतलब कि appearance that is called hominidae, मतलब कि it looks more human like. इस फोटो पे देख सकते हो प्रीवियस फोटो और इस फोटो के अंदर कंपैरिजन कीजिए, ये बंदर जैसे ज़्यादा लग रहा है, ये आपको ह्यूमन जैसे ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। अच्छा, so the member of Australopithecus was Lucy and Taung baby. Actually उनकी हिस्ट्री की यदि हम बात करेंगे।
एक आ, उनकी ऑस्ट्रेलोपिथेकस की एक मेंबर था जिसके एक चार साल बेबी बेबी गर्ल की फॉसिल्स मिला था, जिसको उन्होंने नाम लिए थे लूसी। और एक टुआंग बेबी, छोटा बेबी की एक जो वल्चर था ना, वल्चर की नेस्ट के अंदर एक बेबी की स्कॉल मिला था। फिर उन्होंने जब स्टडी किया, जो साइंटिस्ट को मिला था उन्होंने डिस्कवर करने के बाद स्टडी किया, स्टडी करने के बाद उनको फिर उनकी दूसरा स्ट्रक्चर भी उनको मिल गया वही पर्टिकुलर एरिया के अंदर, तो उन्होंने उसका नाम टुआंग बेबी दिए थे, जो कुछ ऑस्ट्रेलोपिथेकस अफ्रीकन्स, ठीक है। सो ये एरिया में वो मिला था। तो आपको यहाँ पे याद रखने वाली बात है कि three three to four million आए थे, ये आपको इथोपिया तंजानिया में मिला था, बाइपेडल लोकोमोशन था, हाइट फोर फीट था, ठीक है ना, फुल लिम्ब छोटा था, तो या उनकी ब्रेन कैपेसिटी ये था, ठीक है। अच्छा, फिर हम बात करेंगे उसके बाद क्या आएंगे, होमो हबिलिस। जैसे मैंने आपको बताया कि डू रिमेंबर मतलब ड्रायोपिथेकस, रामापिथेकस, अपिल हाज, ऑस्ट्रेलोपिथेकस, यहाँ पे होमो हबिलिस आ गए। तो यहाँ पे देखिए होमो वर्ड आ गया। हमारे पास भी जो हमारा नाम होता है ना होमो सापियंस सापियंस, तो होमो वर्ड यहाँ से आना शुरू हो रहा है। तो first member of homo group homo habilis are fruitarians, मतलब ये फ्रूट्स खा रहे थे, ये कभी भी ईट नहीं खाएंगे। लेकिन इस ह्यूमन की ये खासियत होता है कि ये एक टूल मेकर होता है, यानी कि टूल समझ रहे हैं ना, इंस्ट्रूमेंट, जैसे वो मतलब कि इंस्ट्रूमेंट बनाना, स्टोन को लेके, पत्थर जो था उसको लेके उन्होंने कुछ इंस्ट्रूमेंट बनाना स्टार्ट किया। They use tool for protection called handyman. ये हाथ में एक टूल लेके घूम रहे थे क्योंकि वो जंगल के अंदर रह रहे थे, तो वहाँ पे कोई दूसरे जानवर उनके ऊपर अटैक करेंगे तो उससे बचने के लिए वो क्या कर रहे थे, टूल को यूज़ कर रहे थे, स्टोन से बनाए हुए टूल को। तो हाथ में लेके घूम रहे थे तो हैंडीमैन कहेंगे, तो टूल खुद ही बना रहे थे टूल मेकर कहेंगे। क्रैनियल कैपेसिटी वहाँ में थोड़ा बहुत इंक्रीज हुआ, फिर 500 था, अभी 650 से 800 सीसी हो गया। So it was the first hominid. तो यहाँ पे और ज़्यादा आपको ह्यूमन जैसे कैरेक्टर, मतलब कि जो है ना, जो वाइज ह्यूमन हम बोलते हैं, होमो सेपियंस का मतलब कि वाइज मैन, तो वाइजनेस ज़्यादा इंक्रीमेंट हो गया। ये था होमो हाबिलिस। यहाँ पर तो वो भी झुक के चल रहा था। उसके बाद कहेंगे होमो इरेक्टस, नाम से आपको पता लगता है कि इरेक्ट हो गया यानी कि स्ट्रेट हो गया, ठीक है। It was moved out Africa. ये ऐसा ह्यूमन इवोल्यूशन के एक था जो कि अफ्रीका से मूव आउट हो गया। वहाँ तक आज तक जब पढ़ रहे थे ड्रायोपिथेकस, रामापिथेकस, ऑस्ट्रेलोपिथेकस, होमो हाबिलिस तक, ये कहाँ पे रह रहे थे, अफ्रीका में रह रहे थे। ये एक इकलौता बंदा था जो मूव आउट हो गया, अफ्रीका से चला आया। ये कहाँ पे होता है, फिलीपाइंस जो चाइना, यहाँ पे आ गए, अफ्रीका से चाइना मतलब कि एशिया की तरफ वो आ गए, ठीक है। अच्छा, the skeleton was found in Java. उनकी जावा में उनकी जो स्केलेटन मिला था, आपने शायद जावा मैन पेकिंग के अंदर मिला था, तो उसको हम पेकिंग मैन कहेंगे। In 1891 one skeleton found in Java, जिसको हम जावा मैन कहते हैं, और नेक्स्ट पेकिंग में आया था उसको हम पेकिंग मैन कहेंगे, जो कि चाइना के हिस्सा होता है। Brain capacity was 900 CC, eight से एट फिफ्टी तक लिमिटेड था होमो हबिलिस की, अभी 900 सीसी हो गया, मतलब ब्रेन कैपेसिटी थोड़ा इंक्रीज हो रहा है। They use the fire how to control, तो मतलब वो फायर को ऐसे यूज़ कर रहे थे, फायर फॉरेस्ट फायर को कैसे कंट्रोल करना है। फिर उसके बाद उन्होंने क्या किया, फॉरेस्ट फायर के अंदर जो एनिमल्स था उसको लेके खाने के बाद उनको अच्छा मज़ा आया, तो उसके बाद वो फायर को कुकिंग में भी यूज़ कर रहे थे। यहाँ पे फैमिली सिस्टम की डेवलपमेंट हुआ फॉर बेटर डेवलपमेंट। देखिए फैमिली, फैमिली जो होता है ना, एक सिस्टम्स होता है, वो क्यों फैमिली सिस्टम क्यों डेवलप किया जाता है, फॉर डेवलप बेटर डेवलपमेंट। जैसे कि जब बच्चा होता है माँ बाप उनको पेरेंटिंग केयर शो करते हैं, जब बच्चा बड़ा हो जाएगा मामा मतलब माँ बाप क्या हो जाए बूढ़े हो जाएंगे तो उनकी केयर लेंगे। सो एक बेटर डेवलपमेंट के लिए उसको आ, आ, मतलब कि किया जाता है। तो हम लोगों को कैसे पता लगा कि उनके पास फैमिली था, क्योंकि जब भी उनको अंदर चोट लग रहा था, उनकी जो फसिल्स मिला है, चोट लगने के कई साल के बाद उनको डेथ हो रहा था। इसका मतलब है कि उनको तो कोई केयर कर रहा होगा ना, इसलिए तो उन्होंने क्या चोट लगने के बावजूद भी जिंदा रहे हैं, समझ रहे हो ना। तो इसलिए हम बोलते हैं कि यहाँ पे फैमिली सिस्टम्स पहली बार डेवलप हुआ है, ठीक है। और फैमिली सिस्टम हमेशा होता है फॉर ए बेटर डेवलपमेंट, ठीक है। अच्छा, तो उनके केस में भी कानाबलिस था। कानाबलिस का मतलब कि अपनी जो आंसेस्टर मतलब कि जो अपनी स्पेसीज था उनको खा लेते हैं, ह्यूमन ह्यूमन को कंज्यूम करेगा, उन स्पेसीज को खा लेते थे, ठीक है ना। ये चीज़ भी था, लेकिन फैमिली फैमिली भी बना रहे थे, अपने एक दूसरे को भी खा लेते थे। तो ये था होमो इरेक्टस, वो स्ट्रेट चलना शुरू किए थे तो इसलिए उसके नाम होता है होमो इरेक्टस। उसके बाद देखेंगे होमो नियंडरथाल। नियंडरथाल जो होते थे फ्रॉम होमो इरेक्टस, देखिए एक यहाँ से मज़ेदार बात होता है, होमो इरेक्टस से दो स्पेसीज की जन्म हुआ, एक होता है होमो नियंडरथाल एंड एक होता है होमो फॉसिलिस, ठीक है ना। देखिए Homo sapiens Neanderthal and Homo sapiens fossilis. Neanderthal को सिर्फ अपने नियंडरथल मैन बोल सकते हो और फॉसिलिस को क्रोमैग्नन फॉसिलिस बोल सकते हो। Humans are develop from the Homo fossilis. देखिए एक बात देखिए कि जैसे कि अपने बहुत सारे स्पेसीज जैसे होते हैं, जैसे बियर की कई सारे स्पेसीज अपने व्हाइट कलर पोलर बियर कहाँ पे देखे गए, अपने पोलर एरिया में देखने को, ब्लैक कलर की जो रहता है हमारे ट्रॉपिकल एरिया में रहता है। डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के कई तरीके के स्पेसीज, बर्ड्स है, बर्ड्स के कई तरीके के स्पेसीज आप देखने को मिलेगा। लेकिन ह्यूमन की अपने कई तरीके के स्पेसीज आपको मिल रहा है, सब जितने मिल रहे हैं सारे होमो सापियंस होते हैं। तो रेसेस अलग होता है, मंगोलियन रेसेस है, ठीक है ना, निग्रो रेसेस है, मतलब कि colouring according, colour according, body colour according हमने ऐसे कुछ बोल देते हैं। लेकिन अमेरिका में भी जो रह रही हैं वो भी होमो सापियंसेस होते हैं, अफ्रीका में जो रह रही हैं वो भी होमो सापियंसेस होते हैं।
ह्यूमन के सिर्फ और सिर्फ एक ही स्पेसीज होता है, क्यों होता है आज हम बात करेंगे, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ से आप कंफर्म हो जाइए कि होमो इरेक्टस जो था वो दो ग्रुप में डिवाइड हुआ, Homo Neanderthal and Homo fossilis. Homo Neanderthal and fossilis के बारे में बात करेंगे, उसके बाद इस मुद्दे के ऊपर आएंगे। होमो नियंडरथल को देखिए, वो नियंडरथल वैली के अंदर उनकी, अ, फॉसिल्स मिला था, इसलिए उसका नाम होता है होमो नियंडरथल। तो ये lived at the ice age, ठीक है ना। तो एट आइस एज मतलब कि बहुत ठंड एरिया में वो रह रहे थे, मोर कोल्ड एरिया के टाइम के अंदर वो थे। It was present one lakh to forty thousand years ago, यहाँ इतना तक था। उनके ये ज़्यादा क्या थे, वो ज़्यादा मस्कुलर थे, यानी कि ज़्यादा स्ट्रांग थे ये लोग। क्रानियल कैपेसिटी उनका फोर फोर्टीन हंड्रेड सी सी था। दो इनके पास कुछ रिलीजियंस की बात हो रहा था, क्यों? क्योंकि उनकी फॉसिल जहाँ पे मिला था, मतलब उन बोल रहे थे कि डेड बॉडी के साथ साथ उनकी जो यूज़ किया गया सामान को भी वो उसमें ब्यूरेट कर देते थे, यानी कि उसके अंदर डाल देते थे। उनकी मानना था कि दूसरे जन्म जो होता है ना, दूसरे जन्म की जो कॉन्सेप्ट है उनकी माइंड में आया था। बोलते कि वो दूसरे जन्म पे जा जाए, जहाँ पे जाएंगे, मतलब जहाँ पैदा होंगे वो सारी चीज़ें उनको यूज़ होगा, तो इसलिए उनकी जो टूल्स वगैरह था उनके साथ साथ वो ब्यूरेट कर देते थे, ठीक है। They use the body covered by animal skin, तो यहाँ पर एनिमल के स्किन को यूज़ करके बॉडी को कवर कर रहे थे, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि देखिए जो ड्रेस पहनना भी वहीं पे स्टार्ट हुआ है, क्योंकि वो ठंड एरिया में रह रहे थे। ठंड एरिया में हम लोग तो होमो सैपियंस होते हैं, यानी कि हमारा बॉडी टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। अबाउट बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए हम जैसे स्वेटर पहनते हैं ना ठंड के मौसम पे, वो इसलिए वो ड्रेस पहनना स्टार्ट किया। उससे पहले ड्रेस पहनना नहीं था, ठीक है ना। ड्रेस मतलब है कि उन्होंने बॉडी कवर करना स्टार्ट किया, कोई पत्तियों से कवर किया, कोई एनिमल स्किन से कवर किया, ठीक है ना, इस तरीके से। तो ये था नियंडरथल। नियंडरथल के लिए दो चीज़ याद रखिए, ये बहुत स्ट्रांग थे, है ना, और क्रानियल कैपेसिटी इनका 1400 सीसी था। वो कोल्ड टाइम पे रह रहे थे, इसलिए उन्होंने, अ, बॉडी कवर करना स्टार्ट किया। फिर देखेंगे क्रो मैग्नन मैन, इसको हम होमोसापियंस फॉसिलिस बोलते हैं। वहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्रानियल कैपेसिटी 650 सीसी, मतलब कि ये मॉडर्न ह्यूमन से भी उनका ज़्यादा होता है। हमारा तो 600 सीसी होता है, क्रानियल कैपेसिटी उनका बहुत ज़्यादा था। ये बहुत स्मार्ट था, ठीक है, ये बहुत स्मार्ट था। पहला चीज़, the fossil was Cro Magnon rock से मिला था। ये इंटेलिजेंट थे और उनके पास भी कल्चर, कल्चरल एक्टिविटीज़ था, यानी कि जैसे फैमिली बनाना है ना, तो इस तरीके से चीज़ें वो बोल रहे थे। They lived in the family inside the cave, वो केव के अंदर रह रहे थे, गुम्फी के अंदर रह रहे थे। ऑर्नामेंट वो बना रहे थे स्टोन से, बोन से, या एलिफेंट के जो दांत होता है ना, टस्क हम जिसको कहते हैं, वहाँ से बनाए थे। And use the animal as the clothes. अच्छा, होता क्या था देखिए, ये जो क्रोमैग्नन थे, अभी तो क्या हुआ था आपको यहाँ पे होमो इरेक्टस से बताए थे कि ये अफ्रीका से चले आए थे चाइना वगैरह यहाँ पर घूमने के लिए। ऐसा नहीं है कि मतलब कि ये तो ग्रुप में आएंगे, ऐसा नहीं कि एक फैमिली बोलेंगे हम चाइना जाके सेटल हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। फिर जब डेवलपमेंट हुआ और यहाँ पे ये क्या कर रहे थे, ये चारों तरफ फिर फैल गए।
होमो फॉसिलिस जो थे और होमो नियंडरथल जो थे, हेमो, होमो नियंडरथल ज़्यादा स्ट्रांग थे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने तो अकेला अकेला जंगल के अंदर घूमने के लिए चले गए। वो बोल रहे थे हम तो स्ट्रांग थे। फिर क्या हुआ, वही लोग शिकार की अटैक हुई, यानी कि जो जंगल की जो ऑर्गेनिजम्स थे, यानी कि टाइगर हो गया, लायन हो गया, क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा जंगल था, ह्यूमन अभी उतना नहीं है, ठीक है। तो वो ज़्यादा पहला बात है कि वहाँ पर हंटिंग, उन लोग, उन लोगों के ऊपर हमला ज़्यादा हो गया, हंटिंग ज़्यादा हुआ, समझ में आया ना, पहला चीज़ है। दूसरा चीज़ था वो जो होमो सापियंस था, फॉसिलिस था, वो उसको अटैक कर रहे थे, ये उसको किल कर रहे थे, क्योंकि ये सेम मतलब कि ह्यूमन तो है ना, तो ये थोड़ा इंटेलिजेंट थे, इंटेलिजेंट तरीके के उनको किल करना स्टार्ट किया। पहला चीज़ वो अपने आप को ज़्यादा स्ट्रांग बोल सोच रहे थे, इसलिए अकेला चल रहे थे जंगल के अंदर, इसलिए उनको क्या हुआ, उनको मतलब कि टाइगर वगैरह अटैक किया तो उनकी डेथ हो गया। ये डेथ की एक हिस्सा होता है। दूसरा हिस्सा होता है कि होमो सापियंस फॉसिलिस जो थे वो तो इंटेलिजेंट थे, वो साथ में घूम रहे थे, ठीक है ना, साथ में घूम रहे थे, तो एक ग्रुप जाएंगे तो टाइगर वगैरह अटैक करेंगे तो बच, बच सकते हैं, ठीक है। दूसरा चीज़। तीसरा चीज़ होता है कि होमो सापियंस फॉसिलिस उनके ऊपर अटैक कर रहे थे, ये उनके साथ, अम, मतलब कि सेक्सुअल मेटिंग भी कर रहे थे, उनको डेथ भी कर रहे थे। तो इसलिए आज हम जो ह्यूमन होते हैं हमारे पास कुछ होमो नियंडरथल की भी जीन होता है एंड होमो फॉसिलिस की जीन भी तो रहेगा, क्योंकि जो इसके साथ मेटिंग करेंगे उनका जो बच्चा बनेगा वो उनकी मान लीजिए फीमेल के साथ मेटिंग किया उसको तो किल कर देगा, लेकिन उनके बच्चे को तो किल नहीं करेगा ना, बोलेगा अपनी बच्चा है। तो इसलिए इस तरीके से होमो फॉसिलिस जो होता है वो आगे चलकर डेवलप हो गया। इसलिए ऑल ओवर वर्ल्ड में आप जहीं पे भी देख रहे हो सब होमो सापियंस सापियंस होते हैं, आपको ऐसे कोई दूसरे स्पेसीज देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये क्रोमैग्नन के बारे में हो गया। उसके बाद देखिए मॉडर्न ह्यूमन जो कि 25,000 ईयर्स एगो होलोसिन इपोज के अंदर आपको देखने को मिल रहा है। ये दो पॉइंट याद रखिए होलोसिन इपोज में, ठीक है। सो यहाँ पे क्या होता है, कर्व्ड वर्टिब्रा आपको देखने को मिलेगा। आप देखिए ना बेली के हिस्सा में हमारा जो वर्टिब्रल बैकबोन होता है ये थोड़ा, अ, मतलब कि ऐसे घुस गया है, फिर ठीक है। फिर आप देखोगे इस शोल्डर के हिस्सा में ऐसा हुआ है, नेक हिस्सा में ऐसा हुआ है, फिर है ना। अच्छा, इस कर्व होने से क्या फायदा होता है, अपने गाय भैंस में देखे हुए काऊ वगैरह, उनकी जो वर्टिब्रल कॉलम होता है एकदम स्ट्रेट होता है, क्योंकि उनको चार पैर में चलना है, तो इसलिए वर्टिब्रल कॉलम स्ट्रेट रहता है, कर्व होने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन हमारे कर्व इसलिए होता है क्योंकि हम स्ट्रेट पोस्चर करते हैं, पोस्चर स्ट्रेट करते हैं ताकि यहाँ, यहाँ पर बैलेंस मेंटेन रहे। तो क्रानियल कैपेसिटी, अ, 650 था ना, अभी, अ, 1300 से 1600 सीसी हो गया। तो एग्रीकल्चरल स्टार्ट किया, मतलब कि फैमिली वगैरह तो बन गया था और ज़्यादा डेवलप हुआ। उसके बाद उन्होंने हंटिंग तो कर रहे थे, उसके साथ साथ कल-, एग्रीकल्चर यानी कि कृषि करना उन्होंने स्टार्ट किया। अ, कास्पेरियन भूमध्य सागर हम जिसको कहते हैं, कास्पेरियन एरिया के अंदर ये आपको देखने को मिल रहा था।
अच्छा, ये था आपकी पूरा का पूरा ह्यूमन एवोल्यूशंस के बारे में। आई होप आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इस तरीके से मतलब कि वीडियो पाने के लिए आप बेल आइकन को बताइए, दबाइए, तो मैं ज़रूर वीडियो अपलोड कर रही हूँ। और एंट्रेंस एग्जामिनेशंस के लिए भी आपके क्वेश्चन आने वाला है।